अगला जो डायोड है वो कौन सा है? अब दूसरा जो डायोड है वो है photo diode. फोटो, यहाँ पे जो वर्ड हमने यूज़ किया है वो फोटोन से लिया है। फोटोन मतलब एक तरह से लाइट के पैकेट, लाइट के जो पैकेट्स होते हैं, यानी कि जो रेडिएशंस हैं उनके एनर्जी के जो पैकेट्स होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, फोटॉन्स बोलते हैं। तो लाइट के लिए ये वर्ड यूज़ किया गया है फोटो, और डायोड ये होता ही है इसलिए photo diode बोल दिया इसको। भी डायोड जब भी बोला जाएगा तो इसका मतलब उसमें पी एन जंक्शन है, एक पी टाइप मटेरियल और एक एन टाइप मटेरियल का जंक्शन होगा। Photo diode किस टाइप का होता है? तो ये जो photo diode है ये कुछ इस टाइप का होता है। इसमें देखो ये होगा पी टाइप मटेरियल, ये क्या होगा एन टाइप मटेरियल, बीच में होगा जंक्शन, और जंक्शन के दोनों साइड में क्या होगी, डिप्लेशन लेयर। ये कौन सी लेयर होती है? ये जो लेयर होती है इसका नाम क्या है बताओ? इसको बोलते हैं डिप्लेशन रीजन। और इस डिप्लेशन लेयर के अंदर पी साइड में तो नेगेटिव आयंस होते हैं, कौन होते हैं? नेगेटिव आयंस। और एन साइड में कौन से आयंस होंगे? पॉजिटिव आयंस होंगे। पी साइड में होल्स होते हैं, एन साइड में फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है। ये इस तरीके से चार्ज कैरियर्स होते हैं। जो photo diode है इसको भी रिवर्स बायस कंडीशन में रखा जाता है। तो आपको पता है भाई रिवर्स बायस कंडीशन में तो किसी भी डायोड से करंट फ्लो होता नहीं है। रिवर्स बायस का मतलब ये है कि पी को आपको नेगेटिव से कनेक्ट करना और एन को पॉजिटिव से कनेक्ट करना है। ये हो गया रिवर्स बायस, ठीक है। ये कोई वोल्टेज सोर्स लगा रखा है जिससे ये रिवर्स बायस कंडीशन में रहेगा। अब देखो, अच्छा पी साइड में कुछ माइनॉरिटी चार्ज कैरियर भी होते हैं, इलेक्ट्रॉन, फ्री इलेक्ट्रॉन, और एन साइड में कुछ माइनॉरिटी चार्ज कैरियर कौन होंगे? होल्स। ये जो डायोड है photo diode, इसको स्पेशल टाइप से डिजाइन करते हैं और इस टाइप से डिजाइन करेंगे कि इसका जो जंक्शन है वहां पे बाहर से लाइट या रेडिएशन इंसिडेंट करके इस जंक्शन को एनर्जी दी जा सकती है। मतलब इस रीजन में हम लाइट डाल सकते हैं, इसको एनर्जी दी जा सकती है। यहाँ पे एक ओपनिंग टाइप होती है, एक विंडो टाइप होती है, जिससे लाइट कहाँ तक एंटर कर जाएगी, इस डिप्लेशन रीजन में एंटर कर जाएगी। तो यहाँ पे लाइट इंसिडेंट की जा सकती है और लाइट इंसिडेंट करने का मतलब है यहाँ पे एनर्जी दी जा सकती है, लाइट की फॉर्म में एनर्जी दी जा सकती है किसको, डिप्लेशन रीजन को। काम कैसे करेगा, तो शुरुआत में जब आप ये वोल्टेज कुछ भी रखोगे, जैसे यहाँ पे कुछ वोल्टेज रखा और आपने लाइट नहीं डाली, अभी कोई लाइट नहीं डाली है, तो आप क्या देखोगे कि ये जो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स है ये एक करंट फ्लो कर रहे होते हैं सर्किट में, रिवर्स बायस कंडीशन में भी। फिर रिवर्स बायस कंडीशन में मैंने आपको बताया कि करंट ऑलमोस्ट जीरो होता है, लेकिन नेग्लिजिबल सा एक माइक्रो एम्पियर में करंट फ्लो होता रहता है। वो किसकी वजह से होगा, क्योंकि ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है इधर, ये क्या होंगे, इस नेगेटिव टर्मिनल से क्या होंगे, रिपेल होंगे, तो ये जंक्शन को क्रॉस कर जाते हैं और इसकी वजह से क्या होता है, सर्किट में करंट फ्लो हो जाता है जो कि एकदम ही नेग्लिजिबल सा होता है माइक्रो एम्पियर में। इसलिए आप ये मान के चलोगे कि रिवर्स बायस कंडीशन में करंट जीरो ही है ऑलमोस्ट, लेकिन थोड़ा बहुत होता है माइक्रो एम्पियर में। तो उसको मैं यहाँ ग्राफ में ड्रॉ कर रहा हूँ। रिवर्स बायस कंडीशन में आपको ग्राफ ड्रॉ करना है, इसलिए माइनस वी और माइनस आई के बीच में ग्राफ होगा। आप क्या देखते हो कि जब मैंने इंटेंसिटी जीरो रखी हुई है, लाइट डाली नहीं है यहाँ पे, लाइट की इंटेंसिटी कितनी है, जीरो। लाइट अगर डालोगे ही नहीं तब भी क्या एक स्मॉल करंट आपको सर्किट में मिल रहा होगा? हाँ मिलेगा। क्यों? क्योंकि माइनॉरिटी चार्ज कैरियर की वजह से करंट फ्लो रहा है, तो वो करंट इस ग्राफ के थ्रू मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, मतलब वोल्टेज बढ़ाओगे अगर आप ये तो वो करंट धीरे धीरे बढ़ेगा और फिर सेचुरेट हो जाएगा। तो ये वाला जो करंट है ये, ये है इंटेंसिटी जीरो के ऊपर करंट, इसलिए इसको हम बोलते हैं डार्क करंट। डार्क करंट क्यों बोला भाई? जब तक लाइट नहीं डालोगे तब तक तो डार्कनेस रहेगी ना। मान लो एक अंधेरे कमरे में आप इसको सर्किट को रखे हुए हो और अंधेरे कमरे में लाइट ही नहीं है तो करंट तो फ्लो हो ही रहा है सर्किट में, इसलिए उसको क्या बोल दिया, जो करंट है उसको बोल दिया डार्क करंट। अब एक चीज़ बताओ, अगर मैं यहाँ पे लाइट इंसिडेंट करूँगा, अगर मैं इस डिप्लेशन रीजन के ऊपर लाइट इंसिडेंट करूँ तो डिप्लेशन रीजन के अंदर जो इलेक्ट्रॉन होल पहले कंबाइन होके ये पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस की लेयर बन गई थी, उन इलेक्ट्रॉन्स को जब ये एनर्जी मिलेगी लाइट की फॉर्म में तो वापस से बॉन्ड तोड़ के बाहर जाने की कोशिश करेंगे। डिप्लेशन रीजन में कोई चार्ज कैरियर नहीं होता, लेकिन जैसे लाइट डाली हमने देखा उन इलेक्ट्रॉन्स को एनर्जी मिली, कोई एनर्जी मिलती है तो वो बॉन्ड तोड़ के बाहर निकल जाता है, मतलब कि बॉन्ड से बाहर निकल गया तो वो फ्री इलेक्ट्रॉन की तरह यहाँ पे घूमता रहेगा। जैसे इलेक्ट्रॉन फ्री हुआ होगा एक होल भी क्रिएट हो गया होगा, मतलब जैसे ही डिप्लेशन रीजन के ऊपर आपने लाइट डाली तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट हो गए। मतलब डिप्लेशन रीजन में अगर इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट हो रहे हैं तो इसका मतलब ये बैरियर खत्म हो गया। भाई बैरियर क्या चीज़ होती है? ये डिप्लेशन लेयर एक बैरियर की तरह काम करती है कि इलेक्ट्रॉन्स को इधर नहीं आने देना है और होल्स को इधर नहीं जाने देना है। लेकिन जब इसके अंदर खुद के अंदर ही इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट हो जाते हैं तो उनकी वजह से कंडक्शन स्टार्ट हो जाता है, तो हम क्या बोलते हैं कि बैरियर खत्म हो गया। तो लाइट इंसिडेंट करने से क्या होता है कि ये जो डिप्लेशन रीजन है इसमें चार्ज कैरियर्स प्रोड्यूस हो जाते हैं, और चार्ज कैरियर्स प्रोड्यूस होने की वजह से क्या होता है, इसमें से कंडक्शन स्टार्ट हो जाता है। तो हम क्या बोलेंगे कि अगर मैं लाइट की इंटेंसिटी बढ़ाता हूँ तो मुझे यहाँ पे एक्स्ट्रा चार्ज कैरियर मिलेंगे, जिसकी वजह से सर्किट में करंट फ्लो होगा। तो उसका ग्राफ कुछ इस टाइप का बनेगा। ये जो ग्राफ है ये कोई आई वन इंटेंसिटी के लाइट के लिए। अगर आप लाइट की इंटेंसिटी बढ़ाओगे तो ज़्यादा चार्ज कैरियर यहाँ पे मिलेंगे आपको और उससे करंट और ज़्यादा मिलेगा। तो आप अगर अलग-अलग इंटेंसिटी की लाइट यहाँ पे डालते हो और उससे अगर ग्राफ ड्रॉ करते हो तो ग्राफ इस तरीके से आगे से आगे बढ़ता जाएगा। यहाँ पे आई वन आई वन कम है, आई टू ज़्यादा है, और अगर इंटेंसिटी बढ़ाओगे तो और ज़्यादा करंट आपको मिल रहा होगा। नेगेटिव में बढ़ रहा है ये, नेगेटिव में बढ़ने का मतलब क्योंकि नेगेटिव वोल्टेज अप्लाई किया तो नेगेटिव करंट बोल रहे हैं उसको। बाकी ये करंट कंटिन्यूअसली इंक्रीज हो रहा है। दिख रहा है क्या आपको ये कि पहले इतना करंट होगा, फिर इतना होगा, फिर इतना हो गया, और अगर इंटेंसिटी बढ़ाओगे तो और ज़्यादा करंट मिलेगा। तो करंट कंटिन्यूअसली इंक्रीज होता जा रहा है। क्या बातें समझ में आई कि जो photo diode है, पहली बात तो ये कि रिवर्स बायस कंडीशन में कनेक्ट किया जाता है सर्किट के अंदर। दूसरी बात, जब तक इस पर लाइट नहीं डालोगे तब तक आपको एक नेग्लिजिबल सा माइक्रो एम्पियर में एक करंट मिल रहा होगा, जिसको हम क्या बोलते हैं, डार्क करंट बोलते हैं। फिर अगर आप इंटेंसिटी बढ़ाते हो लाइट की तो इससे आपको ज़्यादा ज़्यादा और ज़्यादा करंट मिलेगा। तो अगर मैं आपको पूछूं कि बताओ कि ये जो photo diode है इसका यूज़ क्या है, तो इंसिडेंट लाइट की इंटेंसिटी का पता लगाने के लिए इसको यूज़ कर सकते हो क्या आप?
यूज कर सकते हो। कैसे भाई? इतना करंट आपको देखो, ये इतना जो करंट है ये कब मिला? जब आपने कोई लाइट इंसिडेंट नहीं करी। इतना करंट कब मिला? जब आपने कोई I one intensity की लाइट इसके ऊपर इंसिडेंट करी। इतना करंट कब मिलेगा? जब आई टू इंटेंसिटी की लाइट इंसिडेंट करोगे। तो क्या आप ग्राफ को देख के ऑब्जर्व कर सकते हो कि कितनी इंटेंसिटी की लाइट इस पर इंसिडेंट हुई होगी? भाई अगर इतना करंट मिल रहा है तो इसका मतलब आई टू इंटेंसिटी की लाइट हमने डाली है। अगर इतना करंट मिलेगा तो इसका मतलब इंटेंसिटी कम कर दी होगी हमने आई टू। तो एक तो इंसिडेंट लाइट की इंटेंसिटी का पता लगाने के लिए हम इस डिवाइस को यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा ये और भी कई काम आता है। अगर हम लाइट सिग्नल को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करना चाहते हैं उसके लिए भी इसको यूज़ कर सकते हो। वो कैसे? हमने देखा कि लाइट गिरेगी तो सर्किट में करंट फ्लो होगा, लाइट नहीं गिरेगी तो एक नेग्लिजिबल सा करंट होता है, ऑलमोस्ट जीरो। तो जब लाइट गिरेगी तभी इसमें से करंट फ्लो होगा। तो हम लाइट को एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट कर सकते हैं। लाइट आई, यहाँ पे एक इलेक्ट्रिकल करंट फ्लो हुआ, तो वो एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल है एक तरह से। समझ में आया क्या? तो लाइट को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करने के लिए भी हम इसको यूज़ करते हैं। जैसे ऑप्टिकल फाइबर होते हैं ना, ऑप्टिकल फाइबर्स के अंदर इसको यूज़ किया जाता है। आपको पता है जब किसी भी सिग्नल को हम ऑप्टिकल फाइबर के थ्रू ट्रांसमिट करते हैं तो वो लाइट की फॉर्म में उसमें से ट्रांसमिट होता है, लेकिन अगली जगह पे हमको वापस से इलेक्ट्रिकल सिग्नल चाहिए होता है, लाइट नहीं चाहिए होती है। तो लाइट की फॉर्म में तो इसलिए उसमें से प्रोपेगेट करवाया क्योंकि जो ऑप्टिकल फाइबर है उसमें टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के थ्रू सिग्नल एक जगह से एक सिरे से दूसरे सिरे पे जाएगा तो उसमें लॉस नहीं होगा। और दूसरे सिरे पे जब लाइट पहुंचेगी तो उसको वापस से कौन सी वाली फॉर्म में कन्वर्ट करना है, इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करना होगा। तो उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, photo diode यूज़ करते हैं। Photo diode का काम क्या है, लाइट गिरते ही उसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट कर देना, ये इसका काम है। तो लाइट को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करने के लिए जैसे ऑप्टिकल फाइबर वगैरह में हम इनको यूज़ करते हैं, है ना, इसको डीमॉड्यूलेशन बोलते हैं। इलेक्ट्रिक सिग्नल को लाइट में कन्वर्ट करने को बोलते हैं मॉड्यूलेशन, और जब इसका डीमॉड्यूलेशन करना होता है, वापस से लाइट को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करना होता है तो उसको क्या बोलते हैं, डीमॉड्यूलेशन। तो लाइट के डीमॉड्यूलेशन के लिए मतलब हम इसको यूज़ करेंगे। तो ये इसके मेन मेन यूज़ है। या आपको कोई ऐसा डिवाइस बनाना है जो लाइट से ऑपरेट होता हो, भाई लाइट गिरे तो वो ऑपरेट हो जाए और लाइट अगर बंद रहे तो ऑपरेट नहीं हो। जैसे बर्गलर अलार्म होता है, चोर को पकड़ने वाली जो घंटी होती है ना, बर्गलर अलार्म बोलते हैं उसको, तो वो अलार्म इसी प्रिंसिपल पे काम करता है। भाई अंधेरे में आपने भाई आपने तिजोरी रखी हुई है, रूम में अंधेरा रहता है, जैसे चोर आएगा अंधेरे में उसको दिखेगा नहीं तो वो लाइट ऑन करेगा या तो या फिर अपने टॉर्च वगैरह से उस पर लाइट डालेगा। लाइट डालते ही क्या होता है कि लाइट डालते ही ये सर्किट ऑन हो जाता है, सर्किट में करंट फ्लो हो जाता है। तो यहाँ पे बीच में क्या लगाते हैं, एक अलार्म लगा देते हैं। ये जो अलार्म होगा ये बजना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे मूवीज़ वगैरह में नहीं दिखाते क्या कि एक वो बीच में एक डायमंड पड़ा होता है बड़ा सा, फिर चोर आता है और वो उसको चुराने के लिए जब उठाता है तो अलार्म बजना स्टार्ट हो जाता है। तो वो जैसे उसको उठाता है तो वहाँ पे या तो कोई लाइट photo diode के ऊपर गिरना स्टार्ट हो जाती है जो पहले से गिर रही होती है, लेकिन डायमंड या कोई ऑब्जेक्ट बीच में होगा तो वो लाइट उस photo diode पे नहीं जा रही होगी। जैसे वो हटेगा तो लाइट सीधी photo diode पे गिरेगी, अलार्म बजना स्टार्ट हो जाएगा, तो वो उसको पकड़ लेते हैं फिर। तो वो यही कॉन्सेप्ट है उसका पूरा।
तो photo diode को कहाँ यूज़ करते हैं? बर्गलर अलार्म के तौर पे हम इसको यूज़ कर सकते हैं सर्किट में, या इसको हम ऑप्टिकल सिग्नल को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करना होगा तब यूज़ किया जा सकता है। इस टाइप के इसके यूज़ होते हैं। आई बात है समझ में? ठीक है।